पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति और राष्ट्रपति चुनावों में रिपब्लिकन पार्टी की तरफ से प्रमुख दावेदार Donald Trump को जूरी ने hush money मामले में दोषी पाया है। Donald Trump के मामले में लगातार hush money शब्द का जिक्र हुआ है। आखिर क्या होता है hush money, जिसने Donald Trump के पूरे करियर पर प्रश्न चिन्ह लगा दिया है? आसान भाषा में कहें तो hush money के अंतर्गत एक व्यक्ति या पार्टी दूसरे को एक आकर्षक राशि या फिर बाकी प्रलोभन देते हैं ताकि वो शख्स उससे उस शर्मनाक व्यवहार या हरकत पर चुप रहे, यानी एक तरह की घूस है। इसका इस्तेमाल ब्लैकमेल करने के लिए भी होता है। इसे आमतौर पर गैर कानूनी कामों को लेकर मुंह बंद रखने और इस बारे में सार्वजनिक रूप से कुछ खुलासा ना करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। मान लीजिए किसी केस में ये बात साबित हो जाती है कि आप अपनी गलती छुपाने के लिए किसी को पैसा देकर उसका मुंह बंद करा रहे हैं, तो आप मुश्किल में पड़ सकते हैं। हालांकि ट्रंप मामले में ऐसा कहा जा रहा है कि उन्हें अगर सजा हुई भी तो ये मामूली सजा होगी। Donald Trump के अकाउंट्स का लेजर साफ बता रहा है कि उन्होंने hush money भुगतान के लिए रिकॉर्ड्स में धोखाधड़ी की है। अमेरिका व्यावसायिक रिकॉर्ड में हेराफेरी करने के आरोप में 4 साल तक की जेल की सजा हो सकती है। हालांकि इसमें यह साफ नहीं है कि ट्रंप को इसमें कितनी सजा होगी। हो सकता है कि उनका पहला इस तरह का अपराध होने के कारण उन्हें बहुत मामूली सी सजा भी हो। हो सकता है कि उन्हें सिर्फ $5,000 का जुर्माना ही अदा करने को कहा जाए। न्यायाधीश ने ट्रंप को फिलहाल दोषी माना है और ट्रंप पहली बार किसी अहिंसक अपराध के लिए दोषी पाए गए हैं। ऐसा बहुत कम होता है कि गैर आपराधिक इतिहास वाले व्यक्ति को किसी व्यावसायिक रिकॉर्डों में हेराफेरी के लिए जेल की सजा सुनाई जाए। क्या था ये पूरा मामला, आपको वो भी संक्षेप में बता देते हैं। Donald Trump जब 2016 में चुनाव लड़ रहे थे तब उन्होंने adult film actress Stormy Daniels को चुपचाप रहने के लिए $130,000 का गुपचुप भुगतान किया था। ये भुगतान उन्होंने अपने पूर्व वकील माइकल कोहेन के जरिए किया था और इस पैसे को अलग अलग मद में दिखाया गया था। ट्रंप पर जूरी ने हेराफेरी करने के लिए 34 मामलों में अभियोग लगाया है। माइकल कोहेन ने Stormy Daniels मामले को छिपाने के लिए कैच एंड किल स्कीम शुरू की थी। इसमें Donald Trump की खबर को रोकने के लिए अखबारों और पत्रिकाओं के संपादकों को पैसे दिए गए थे। Adult film actor Stormy Daniels के दावे को मीडिया और लोगों की निगाहों से दूर रखने के लिए उन्हें 1.30 लाख अमेरिकी डॉलर का भुगतान किया गया था। बता दें कि 77 साल के ट्रंप पहले अमेरिकी राष्ट्रपति हैं जिन्हें अपराधी घोषित किया गया है। हालांकि ट्रंप ने अपने खिलाफ चलाए जा रहे इस मुकदमे को अपमानजनक बताया है। बहरहाल इस वीडियो पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बाकी देश और विदेश की तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ TV9 digital पर।